हेलो दोस्तों, आज हम लोग देखेंगे चमकौर का युद्ध, battle of chamkaur, जिसमें गुरु गोबिंद सिंह और उनके 40 सिखों ने मिलकर मुगलों की नाक में दम कर दिया था और उन्हें बुरी तरह हराया था। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगती है तो इसको लाइक शेयर करें और चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। आइए हम लोग शुरू करते हैं। चमकौर का युद्ध जो 21, 22 और 23 दिसंबर 1704 ईस्वी को गुरु गोबिंद सिंह और मुगलों की सेना के बीच पंजाब के चमकौर में लड़ा गया था। मई 1704 में आनंदपुर की आखिरी लड़ाई में वजीर खान की सेना आनंदपुर साहिब को छः महीने तक घेर रख के रखा था। वजीर खान ने सोचा कि भोजन के रूप में पानी आनंदपुर साहिब में समाप्त हो जाएगा, फिर गुरु स्वयं मुगलों की अधीनता स्वीकार करेंगे, लेकिन यह मुगलों का भ्रम था। जब गुरु जी का राशन पानी ख़त्म हुआ तो सिखों ने कहा कि गुरु जी अब क्या करें। तभी गुरु जी ने कहा कि भूखे मरने से अच्छा है कि दुश्मनों से सामना कर वीर गति को प्राप्त किया जाए। यह सब सुनकर पूरी सिख सेना में ऊर्जा का संचार हो गया। तभी सभी ने गुरु जी के साथ चलने के लिए राजी हो गए। 5 दिसंबर 1704 की रात को गुरु गुरु गोबिंद सिंह जी अपने 400 सैनिकों के साथ चुपचाप आनंदपुर से निकल गए। कुछ समय बाद मुगलों को पता चला कि गुरु जी यहाँ से निकल गए हैं। तभी उन्होंने गुरु जी का पीछा करने लगे। जब गुरु जी सरसा नदी के पास पहुँचे तो उन्होंने देखा कि नदी में बाढ़ आ चुकी थी। इस समय सिखों को बड़ी मुश्किल में थे क्योंकि उनके पीछे मुगल सैनिक और आगे सरसा नदी की बाढ़ थी। तभी गुरु गोबिंद सिंह जी ने कहा कि कुछ सैनिकों को दुश्मन को यहाँ युद्ध में रखना चाहिए, जो सरसा नदी को पार करने की क्षमता रखता है वह अपने घोड़े के साथ नदी को पार कर सकते हैं। दूसरी तरफ भाई उदय सिंह और जीवन सिंह ने अपना समूह बना लिया और दुश्मनों से भिड़ गए। इसमें गुरु गोबिंद गुरुदेव जी सरसा नदी पार करने में सफल हो गए और सैकड़ों सिख पार करते समय नदी के पानी में बह गए थे। बरसात की बारिश नदी के ठंडे ठंडे पानी ने गुरु जी के सैनिकों के शरीर को शून्य कर दिया। यही कारण है कि दुश्मन सेना सरसा नदी को पार करने की हिम्मत न कर सके।
सरसा नदी पार करने के बाद 40 सिख, दो बड़े साहिबजादे अजीत सिंह और जुझार सिंह, गुरु गोबिंद सिंह जी सहित कुल मिलाकर तिरालीस सिख बचे थे। नदी के पार भाई उदय सिंह ने मुगलों के कई हमलों को जारी रखा। वे तब तक बहादुरी से लड़ते रहे जब तक कि उनके पास एक जीवित सैनिक न बच बचा था। अंत में उन्होंने युद्ध के मैदान में गुरु के निर्देशों का पालन करते हुए वीरगति को प्राप्त हुए। गुरु गोबिंद सिंह जी अपने 40 सिखों के साथ रूपनगर के पास चमकौर साहिब के पास एक बगीचे में पहुँचे। स्थानीय लोगों ने गुरु जी का स्वागत किया और उनकी हर तरफ से मदद करने के लिए कहा। यही एक किला नुमा कच्ची हवेली थी जो सामरिक दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण थी, क्योंकि यह एक ऊंचे टीले पर बनी थी। इसके चारों ओर खुला समतल मैदान था। हवेली के के राजा ने गुरुजी को यहीं आराम करने को बोला और गुरुजी ने आगे जाना सही नहीं समझा। चालीस सैनिकों को छोटे समूहों में बांटा और उनमें बचे हथियार को बांट दिया। खालसा सैनिक इतने बहादुर थे कि उनका सिद्धांत था कि दुश्मन के सामने हथियार नहीं डालना, भले ही वीरगति को प्राप्त क्यों न हो जाए। सरसा नदी पार कर वजीर खान भी चमकौर साहिब पहुंचा। उसको जब पता चला कि गुरुजी के पास बस चालीस लोग हैं तो उसने चमकौर साहिब को घेर लिया और वजीर खान बहुत खुश था और उसने गुरुजी से कहा कि यदि वे अपने आप को उसके हवाले कर देंगे तो वह उन वह उन्हें बख्श देगा। इसके जवाब में सिखों ने मुग़ल सैनिक पर तीर से हमला कर दिया। उसके हजारों सैनिक मारे गए। वजीर खान को लगा कि उसको गलत जानकारी दी गई है, क्योंकि बस चालीस सिख ऐसा जवाबी हमला नहीं दे सकते हैं। सिख सैनिक चारों ओर से घिरे होने के बावजूद उन्होंने हौसला नहीं हारा और डट के मुग़ल सेना का सामना करते हुए बहुत सारे मुगलों को मौत के घाट उतार दिया था। मुग़ल सेना ज़्यादा होने के कारण सिख सेना के तीर जल्दी ख़त्म हो गए। इसमें वजीर खान को लगा कि अब हम आसानी से सिखों पर जीत पा लेंगे, पर सिखों की हिम्मत को देखकर वह वजीर खान डर गया। चमकौर साहब के युद्ध में गुरुजी बड़े साहिबजादे का बलिदान कोई नहीं भूल सकता है। जब सिखों को मरता देख गुरुजी के बड़े पुत्र अजीत सिंह ने अपने पिता के पास जाकर युद्ध में जाने की अनुमति मांगी। गुरुजी ने अपने बड़े बेटे को आशीष दिया और अपना कर्तव्य पूरा करने के लिए हौसला दिया। साहिबजादा अजीत सिंह ने अपने साथ चार सिखों को लेकर किले से बाहर आए। पूरे जोश से मुगलों पर टूट पड़े। उनके जत्थे ने सैकड़ों मुगलों सेना सेना को मौत के घाट उतार दिया। अजीत सिंह ने अविस्मरणीय वीरता के साथ युद्ध लड़ा। अपने बड़े भाई को शहीद होता देख साहबजादे जुझार सिंह ने भी युद्ध में जाने के लिए आज्ञा मांगी। गुरु गोबिंद सिंह जी ने उनकी पीठ थपथपाई और युद्ध पर भेज दिया, पर वह युद्ध में लड़ते हुए शहीद हो गए। भाई दया सिंह ने सिखों की संख्या को कम होता देख गुरुजी चमकौर साहब से जाने को बोला, तो गुरुजी ने कहा कि तुम्हें छोड़कर नहीं जाऊंगा। तभी सिखों ने गुरुजी के चरणों में झुककर प्रार्थना की, हमें कुछ हो तो कुछ नहीं बिगड़ेगा, पर आपको कुछ हुआ तो पूरे सिख पंथ का क्या होगा। तो गुरुजी ने कहा कि मेरा जीवन प्यारे सिखों के जीवन के मूल्यवान नहीं है। कैसे कैसे संभव हो सकता है कि मैं तुम्हें रणभूमि में छोड़कर अकेला निकल जाऊं। बहुत मनाने के बाद गुरुजी मान गए। गुरुजी छुप कर नहीं जाना चाहते थे, इसलिए उन्होंने मुगलों को आवाज़ लगाई कि मैं जा रहा हूँ, पकड़ना है तो पकड़ लो। और जाते समय मशाल लिए हुए सैनिकों को मार गिराया और बहुत सारे सैनिकों को गुरुजी ने मार गिराया, जिसके कारण अंधेरा हो गया और वे आसानी से वहाँ से निकल गए, पर मुगलों के बहुत सारे सैनिक मारे जा चुके थे। सुबह जब वजीर खान ने मुग़ल सेना के सब देखा और सिर्फ पैंतीस सिखों के शव वहाँ पाए तो वह सर पकड़ के बैठ गया, क्योंकि वे गुरु जी को पकड़ने में असफल हो गया था। इस गुस्से में वह पांच सिखों पर भी हमला कर दिया। यह युद्ध औरंगजेब के सबसे बड़ी करारी हार थी, जो सरकारी खजाने के लाखों रुपए भी खर्च हो गए और लगभग दस लाख मुग़ल सैनिक इस युद्ध में मारे गए थे। गुरु गोबिंद सिंह जी और उनके चालीस सिख और उनके दो बेटे, तिरालीस लोग मिलकर दस लाख मुग़ल सैनिकों को मा, मारा और बहुत ही बुरी तरीके से मुग़ल सैनिकों को युद्ध में हराया। गुरु जी ने कहा था कि चिड़ियों से मैं बाज़ लड़ाऊं, गीदड़ों को मैं शेर बनाऊं, सवा लाख से एक लड़ाऊं, तभी गो गोबिंद सिंह नाम कहाऊं। एक सिख सवा लाख के बराबर होता है।
सिख ऐसे होते हैं जो अपनी जान की परवाह किए बिना दुश्मनों से लड़ जाते हैं। ये था चमकौर का युद्ध, जो कि बहुत ही बड़ा युद्ध था, जिसमें मुगलों की हालत ख़राब हो गई थी। ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें। ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल पर आएँ। धन्यवाद।